गाइस सचिन तेंदुलकर के 1999 के रिकॉर्ड से चुप गए, इस बार विराट को नहीं बलकि श्रेयस एयर को ताज मिला। भारत और नीदरलेंड के बीच विश्वकप 2023 के आखिरी लीग मैच में कई बड़े रिकॉर्ड बने। रोहित शर्मा, विराट कोहली के अलावा श्रेयस एयर ने भी एक शांदार रिकॉर्ड अपने नाम किया। हालां कि वो सचिन तेंदुलकर से आगे निकलने से सिर्फ 12 रन दूर रह गए। एयर ने नीदरलेंड्स के खिलाफ वर्ल्ड कप का अपना पहला शतक लगाया और 128 रनों की नाबाद पारी खेली। इस पारी में उन्होंने 10 चोके और 5 चक्के लगाये। इसके साथ ही उन्होंने एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। सबसे पहले सचिन तैंदूलकर और युवराज सिंग के बाद श्रेयस अयर विश्व कप में 4 नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए शतक बनाने वाले तीसरे भारतिय बल्लेबाज बने। चोथे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए अयर ने दूसरा सबसे बड़ा व्यक्तिगत्स को बनाया है। उन्होंने इस मामले में युवराज सिंग को पीछे छोड़ दिया है। युवराज सिंग ने 2011 वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज के खिलाफ चैननई के मैदान पर 113 रन की पारी खेली थी। विराट कोहली सचिन के ज़्यादातर रिकॉर्ड तोड़ते नजर आते हैं लेकिन इस बार श्रेयस अयर के पास महान तैंडूलकर का रिकॉर्ड तोड़कर नमब एक बनने का मौका था श्रेयस अयर इससे महस 13 रन दूर रह गए। सचिन ने 1999 विश्व कप में चौथे नमबर पर बल्ले बाजी करते हुए भारत के लिए सर्वोचब यक्तिगत्स को बनाया था। सचिन ने केनिया के खिलाफ उस मैच में 140 रनों की नाबाद पारी खेली थी। अगर अयर 13 रन और बना लेते तो उनका सर्वोचब यक्तिगत्स को 141 रन होता। जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना इंस्टेग्राम में लगातार वीडियो हम आपके लिए मापर डालते रहेंगे। ठीक है थैंक्यो फो वाचिंग।